दोस्ता आपको क्या लगता है? एक सैक्ल की स्पीड कितनी जा सकती है? 20 km, 30 km, max to max 50 km पर मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको ऐसा लगता है तो आप बिलकुल गलत हैं आपको बता दे कि 1995 में डच सैक्लिस्ट फ्रेड रॉंपेलबर्ग ने 167.044 mph यानि लगभग 268 km पर आवर की रफ़तार पर बैसिकल चला कर एक नया रिकॉर्ड बनाया था पर उनका यह रिकॉर्ड जादर तक नहीं रहा और 22 साल के बाद 16 सितंबर 2018 में ड़िसे ने 183.931 m यानि लगभग 296 km पर आवर की रफ़तार पर बैसिकल चला कर उनका यह रिकॉर्ड दोड़ा और एक नया रिकॉर्ड बनाया था तो दोस्तों अब आपको इस वीडियो से कुछ नया सिखने को मिला हो तो इसे लाइक और ऐसे ही और भी मज़़दार फैक्स जानने के लिए हमारे जालों को सब्सक्राइब जरूर करिएगा